Hi friends, welcome to my channel Sarvjeet Kaur Woman Entrepreneur. बहुत बहुत स्वागत है आप सबका। आज मैं आपके लिए एक बढ़िया प्रॉपर्टी लाई हूँ 2 BHK की under construction. Yes, under construction property है।
Possession जुलाई 24 का है।
आप बोलोगे अंडर Construction property, यस, क्योंकि अंडर Construction property उन लोगों के लिए होती है जिनको थोड़ा टाइम चाहिए होता है पेमेंट करने के लिए, या फिर उनको जिनको अपनी चॉइस का व्यू, अपनी चॉइस का फ्लैट ब्रांड न्यू अनयूज चाहिए होता है, तो वो तो अंडर Construction ही लेते हैं। तो ये प्रॉपर्टी अंडर Construction लवर्स के लिए जो पहला अपना घर अनयूज घर लेना चाहते हैं, जिसमें वो चाहते हैं कि मेरा पहला घर हो उसमें मैं ही आऊं पहले, ये उनके लिए। तो इसकी शुरुआत करते हैं। ये देखिए, ये मैं सैंपल फ्लैट में हूँ। ये प्रॉपर्टी जैसे कि अंडर Construction है, आपको पता है, तो इसका सैंपल फ्लैट रेडी है। तो सैंपल फ्लैट का एक व्यू देती हूँ आपको। ये आपका मेन डोर है जिससे आप एंटर करते हैं, और एंटर करते ही हम अभी आपको प्रॉपर्टी का व्यू दे देते हैं। आइए, एंटर करते ही आपके राइट हैंड साइड में आएगा ये आपका किचन, जो होगा इस तरह से ड्यूल प्लेटफॉर्म के साथ। ये सैंपल फ्लैट है, इसमें फर्नीचर जो रहेगा वो नहीं आएगा प्रॉपर्टी के साथ, ये रॉ फ्लैट आपको मिलेगा। But for the idea sample flat, show flat इसलिए बनाया जाता है ताकि आपको ये आइडिया आ जाए कि आपका फर्नीचर और फिक्सचर्स आने के बाद कितना स्पेस आपको मिलता है और कैसा लुक आता है। तो ये प्रॉपर एक रेफ्रिजरेटर स्पेस और ये ड्यूल प्लेटफॉर्म, और इसके साथ कहते हैं ना, आप अपने हिसाब से अपना किचन सजा सकते हैं, अपनी आइडियाज आपके माइंड से। अब बहुत अच्छे इंटीरियर डिजाइनर्स होते हैं, हर एक माइंड में बहुत अच्छे डिजाइन होते हैं, आप उस तरह से अपना किचन ब्यूटीफुली डेकोरेट कर सकते हैं। और इसके साथ यहाँ पे आता है यूटिलिटी एरिया, यानी आपकी वॉशिंग मशीन का एरिया यहाँ आ जाएगा। इतनी स्टैंडिंग बालकनी के साथ आपकी वॉशिंग मशीन इस तरफ आ जाएगी। इसमें आपको पूरे फिक्सचर्स यहाँ पे दिए गए हैं जिससे आप वॉशिंग मशीन सेट कर सकते हैं, प्लस आप ऊपर अपने क्लॉथ्स भी सुखा सकते हैं। इससे आगे बढ़ते हैं, और इसकी खासियत यह है कि इसमें एमेनिटीज सारी है, जो आप बोलो वो एमेनिटीज में अवेलेबल है। प्लस इसमें व्यूज दोनों है, आप हिल व्यू लीजिए, आप सिटी व्यू लीजिए। जैसे कि मैं हमेशा कहती हूँ कि Ghodbunder Road पे आप प्रॉपर्टी लेते हैं तो व्यूज की कोई कमी नहीं रहती। अगर आप हायर फ्लोर पे लेते हैं तो बहुत सारी ऑप्शंस अवेलेबल रहती है। तो ये आपका living area, L shape living area है, बहुत बढ़िया है। प्लस हर जगह आपको बालकनी मिलेगी, स्टैंडिंग बालकनी हर रूम में है, जैसे आपने किचन में देखी इसी तरह से ये आपके लिविंग में आती है।
बढ़िया बालकनी आएगी इस तरह से। और बालकनी के साथ आप कहेंगे ये प्रोविजन क्या है, ये सबसे बढ़िया चीज है। आपका एसी का जो आउटर पार्ट होता है उसको लगाने के लिए यहाँ वहां लगाने की वजह से आपके बिल्डिंग का एलिवेशन खराब हो जाता है। बट यहाँ पे उस चीज का भी ध्यान रखा गया है कि वो प्रॉपर मशीन एक जगह सबकी रहेगी तो एक ड्रेसिंग लगेगा और खराब नहीं लगेगा और आपका भी कोई भी एरिया वेस्टेज नहीं होगा। कई बार क्या होता है कि बालकनी में रख देते हैं तो हमारी बालकनी यूज नहीं होती है, ऐसा नहीं, आप फुल बालकनी यूज कर सकते हैं, हर चीज के लिए प्रॉपर प्लेस दिया गया है। तो आगे बढ़ते हैं, जरा मैं इसको क्लोज कर लूं। ये आपका देखिए इट्स आइडिया कि कैसे आप अपना डेकोरेट कर सकते हैं घर। और इसके लिए सबसे बड़ी अच्छी बात है डाइनिंग। डाइनिंग में हमने एक यहाँ पे आइडिया दिया है, ये ओपन किचन विंडो का। आप ऐसे ही किचन बना सकते हो। इससे क्या हो जाता है, जब खाना बनाते हैं मेनली फीमेल्स के लिए सबसे बड़ी बात होती है, जब खाना बना के सर्व करना पड़ता है ना, किचन, किचन से डाइनिंग, किचन, किचन से डाइनिंग, हमारी एक्सरसाइज बहुत अच्छी हो जाती है। इसमें क्या होता है कि आपने खाना बनाया और यहाँ से ही सर्व कर दिया, बहुत इजी वे हो जाता है और बहुत अच्छा होता है कि गर्मा गर्म फुलके उतारे और यहीं से हमने प्लेट में डाल दिए। ये आई फीमेल सब मेरे साथ एग्री करेंगे। तो ये आप एक टूर ले लीजिए किचन के साथ डाइनिंग का। एल शेप लिविंग है जैसे कि मैंने कहा, उसके साथ ये प्रॉपरली डाइनिंग स्पेस है। जैसे ही आप आगे बढ़ते हैं इस तरफ आपका आ जाता है फर्स्ट बेडरूम, जिसे आप गेस्ट बेडरूम, चिल्ड्रन बेडरूम जैसा आप चाहे यूज कर सकते हैं। इसमें सबसे अच्छी बात है वार्डरोब स्पेस, जो कि मैं हमेशा कहती हूँ कि घर में अगर आपके कहते हैं ना बेडरूम्स में वार्डरोब स्पेस ना हो तो बेडरूम छोटा हो जाता है। इसमें आप प्रॉपर बेडरूम यूज कर सकते हो क्योंकि प्रॉपर वार्डरोब स्पेस इसमें दिया हुआ है इस तरह से परफेक्टली। ये सबसे जरूरी और सबसे अच्छी चीज होती है बेडरूम सी वार्डरोब स्पेस होना, जिससे आपके बेडरूम में डिस्टर्बेंस नहीं होता, आपको पूरा बढ़िया स्पेस मिलता है मूवमेंट के लिए, यूज करने के लिए। जैसे यहाँ पे बेड रखने के बाद भी एक स्टडी टेबल ऑर्गेनाइज करके आइडिया दिया गया है कि आप किड्स हैं तो वो स्टडी करेंगे। आजकल वर्क फ्रॉम होम है, आगे कितना चलेगा पता नहीं, या घर पे कभी ना कभी तो काम करना ही पड़ता है, तो उसके लिए इस तरह से आप ऑर्गेनाइज कर सकते हैं। प्लस जैसे कहा था मैंने, बालकनी सब में होती है तो इसमें भी है, सब रूम्स में बालकनी है इस तरह से, जिससे आपको फुल साइज की विंडोज मिलती है। फुल साइज फ्रेंच विंडो होने से आपके घर में लाइट एयर बहुत अच्छी आती है और फुल व्यू, आप कोई भी व्यू लीजिए, हिल व्यू लीजिए, ग्रीन व्यू लीजिए या सिटी व्यू लीजिए, फुल मिलेगा। सेम देखिए, बहुत ही बढ़िया प्रॉपर आपकी बालकनी। वैसे ये इसको स्टैंडिंग बालकनी कहते हैं, लेकिन ये प्रॉपर ऐसी बालकनी है कि आप इसमें चेयर डाल के बैठ सकते हैं इससे आपको आइडिया आ गया कि आप किस तरह से अपना घर सेट कर सकते हैं। आप इससे ज़्यादा बढ़िया बनाते हैं, मुझे पता है। आप सब बहुत अच्छे डेकोरेटर्स हैं, इंटीरियर आपको सबसे बहुत अच्छा है। एक ये जस्ट वॉल फिनिश के लिए, एक अच्छे फिनिश के लिए यहाँ पे देखिए इस तरह से ये लेमिनेशन लगा के किया गया है, बहुत अच्छा लुक आता है इससे। और ये आता है आपका कॉमन वॉशरूम एरिया। तो कॉमन वॉशरूम एरिया का एक टूर देते हैं हम आपको। ब्रांडेड फिटिंग के साथ है। देखिए जब भी आप बढ़िया बिल्डर की चीज लेते हैं, यानी हमारे पास तो हर सब अच्छे बिल्डर्स हैं, हमारे सारे बिल्डर एक से एक बढ़िया फिटिंग आपको देते हैं, ब्रांडिंग देते हैं, क्योंकि उनके भी कहते हैं ना, हमारे उनके भी कॉलर का सवाल होता है, रेपुटेशन का सवाल होता है। हर बिल्डर आपको अच्छी से अच्छी चीज देना चाहता है, तो यहाँ पे हर चीज का ध्यान रखा जाता है, आपकी फिटिंग से लेके फ्लोरिंग से लेके हर चीज का, आपकी लॉबी से लेके एंट्रेंस लॉबी भी एक से एक बढ़िया बनाई जाती है। 20+ Amenities है, बहुत कुछ है। साथ साथ में हम कुछ आपको रिव्यू देंगे और एंड में मैं कुछ फोटोज भी शेयर करूंगी, तो उसको जरूर देखिएगा। यहाँ से आपका स्टार्ट होता है मास्टर बेडरूम। एक टूर लीजिए इस तरह से मास्टर बेडरूम का एक व्यू ले लीजिए। और सबसे अच्छी बात जो हमेशा होती है ना बेडरूम्स में, वार्डरोब स्पेस। जैसे हमने वहां देखा, वहां टू डोर का वार्डरोब स्पेस था, यहाँ फोर डोर का वार्डरोब स्पेस है। आप इसमें जितना चाहिए थ्री डोर फोर डोर आप अपने हिसाब से कर सकते हैं। और आजकल तो ट्रेंड भी है ना स्लाइडिंग डोर्स का, तो अगर हम स्लाइडिंग डोर यूज करते हैं तो जो ओपन होने पे हमें पीछे आना पड़ता है, तो वो स्पेस भी सेव हो जाता है। तो ये तो आपकी चॉइस है कि आप ऐसे ओपनेबल डोर रखें या स्लाइडिंग डोर्स। तो स्लाइडिंग डोर रखेंगे तो आपको इतनी सी जगह में ही आपका बहुत एरिया बड़ा हो जाता है। तो हमारे इंडियन फैमिलीज में कैसे होते हैं, हमें बड़े बड़े बेड की हैबिट्स होती है, तो वहां पे हम जब बड़े बेड रखते हैं तो हमें स्लाइडिंग डोर्स ही अच्छे रहते हैं हमारे लिए, क्योंकि आप अच्छे से उसको ऑर्गेनाइज कर सकते हैं। तो एक बार पहले इसका कॉमन वॉशरूम भी, सॉरी मास्टर बेडरूम का वॉशरूम भी देख लेते हैं। ये रहा आपका मास्टर बेडरूम का टॉयलेट, देख लीजिएगा, अटैच वॉशरूम। जैसे कि कहा मैंने, बालकनी हर रूम में है, किचन में, लिविंग में, आपके फर्स्ट बेडरूम में और आपके मास्टर बेडरूम में भी same balcony, proper standing balcony, but एक चेयर लग सकती है क्योंकि इसमें अच्छा साइज है। आप एक टूर ले लीजिए इसका बालकनी का। बड़ी विंडोज और अच्छी बालकनी होने से घर हमेशा फ्रेश रहता है, एरी रहता है और हमारे दिल को भी सुकून रहता है। कुछ नहीं तो एक कप चाय पी लिए, हम Ghodbunder Road पे रहते हैं, सुबह सुबह शाम को चिड़ियों की आवाज आती है, मौसम बहुत अच्छा रहता है। आप Ghodbunder Road पे रहते होंगे तो आपको पता है, अगर आप कहीं और भी रहते हैं तो आप उसको चेक कर सकते हैं कि कितना अच्छा क्लाइमेट यहाँ पे रहता है। तो ये लोकेशन बहुत बढ़िया है, हाईवे से नजदीक है।
सारी एमिनिटीज नियर बाई है, Metro Station से वॉकेबल डिस्टेंस पे है प्रॉपर्टी।
24 में इसका Possession है।
मेरा नंबर ऊपर डिस्प्ले हमेशा होता है और डिटेल्स के लिए, इसके साइट विजिट के लिए, इसको साइट विजिट करनी है, आपको प्रॉपर्टी देखनी है तो हमें कॉल ज़रूर कीजिएगा। कुछ स्पेशल ऑफर और डिस्काउंट्स चल रहे हैं अर्लियर बुकिंग के, तो अगर आप उसका बेनिफिट लेना चाहते हैं तो हमें जल्द से जल्द कॉल कीजिएगा। और हाँ, मेरे चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा और शेयर तो ज़रूर कर दीजिएगा। शायद आपके भले से, आपकी वजह से, आपकी शेयरिंग से किसी आपके अपने का प्यारा सा घर बन जाए। तो बहुत जल्द मिलते हैं दोस्तों इस प्रॉपर्टी के साइट विजिट के साथ। तो ज़रूर मुझे कॉल कीजिएगा, शेयर याद से कीजिएगा। Take care, bye bye, see you.
Friends, ये एक एलिवेशन का व्यू लीजिए। इस तरह से आपका अपार्टमेंट, आपकी बिल्डिंग दिखाई देगी बनने के बाद। इतना सुंदर व्यू उसमें आपको दिखाई देगा, इतनी बढ़िया बालकनीज के साथ है तो व्यू तो बहुत अच्छा रहेगा ही। हाई राइज properties है और व्यू तो बढ़िया। इस तरह से आपकी एमिनिटीज़ दिखेंगी। ये एक व्यू और एक छोटा सा व्यू एमिनिटीज़ का।